बूम यार क्या गज़ब के मेरे प्रिडिक्शन थे भाई। हम लोगों का जो नया एंग्री जली आया है गेम के अंदर, जो कि हम लोग को इन फ्यूचर एक दो दिन के अंदर गेम के अंदर हम लोगों को देखने को मिल जाएगा। भाई मैंने उसे पहले ही प्रेडिक्ट कर दिया बिना कोई लीक के और बिना कोई भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन के। भाई खुद से ही मैंने ऐसा प्रिडिक्शन लगाया, भाई क्या गज़ब का लग रहा है, मतलब कितना अच्छा लग रहा है यार। तो इस video में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं गियर अप सिस्टम का और एडवांस वर्जन कि कैसा होगा। हम लोग का तो एक ही गियर अप सिस्टम है, तो उसके और अगर एक और स्टेप ऊपर जाया जाए, एक और लेवल उसका इंक्रीज़ किया जाए तो वो कैसा लगेगा, तो उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो video बहुत ज़्यादा इंटरटेनिंग होने वाला है, अमेजिंग होने वाला है। तो जल्दी से video को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और चलो video को शुरू करते हैं।
क्या बात है, क्या बात है, चलिए शुरू करते हैं।
अभी तक के हम लोग के गेम में सिर्फ दो ही बिल्डिंग का गियर अप सिस्टम दिया गया है, कैनन और आर्चर टावर का। तो हम लोगों का क्या हो अगर हम लोगों का एयर डिफेंस में भी हम लोगों का गियर अप देखने को मिले, उसमें क्या हो सकता है कि हम लोगों का जो नॉर्मल एयर डिफेंस है वो तो नॉर्मल जैसा रहेगा ही, उसको हम लोग हम लोग बिल्डर बेस से कंपेयर कर सकते हैं। बिल्डर बेस का जो हम लोग का एयर डिफेंस है उससे कंपेयर कर सकते हैं और वो कम रेंज में थोड़ा ज़्यादा एयर डिफेंस अपना मतलब शॉट मार सके, वो कुछ ऐसा हो सकता है, अच्छा लगेगा। मगर ये उतना ज़्यादा मुझे पर्सनली अगर देखा जाए तो ये उतना कुछ खास कॉन्सेप्ट नहीं लगा है। मतलब एयर डिफेंस जो है वो अपने में ही बहुत पावरफुल वेपन है हम लोगों का गेम का डिफेंस का। मूविंग ऑन, हम लोग का नेक्स्ट बिल्डिंग है टेस्ला टावर। तो टेस्ला तो भाई मुझे लग रहा है ये ज़्यादा ओवर पावर्ड हो जाएगा भाई, देखने में तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा है, क्योंकि जो हम लोग का नॉर्मल टेस्ला है वो हम लोग का इवॉल्व हो करके हम लोगों का चल जाएगा मेगा टेस्ला में, जो कि हम लोग का बिल्डर बेस में है। भाई मेगा टेस्ला भाई चेन चेन डैमेज मारता है भाई, क्या गज़ब का। तो ये चीज़ आ जाएगा गेम के अंदर तो भाई बहुत ज़्यादा मतलब कि क्या बोल सकते हैं, ज़्यादा ही ओवर पावर्ड हो जाएगा। और अगर ओवर पावर्ड से बचना है तो मुझे लग रहा है कि clash Of clans वाले अगर इन फ्यूचर अगर वो लोग ऐसा करेंगे तो मुझे लग रहा है कि पांच टेस्ला टावर में से वो लोग भी मर्ज कर देंगे, कम से कम शायद दो टेस्ला टावर मिला करके एक हम लोग का डिफेंस बनेगा। मगर फिर उसमें एक प्रॉब्लम आ सकता है कि टेस्ला टावर जो है वो तो छुपे रहता है, मगर फिर मेगा टेस्ला जो रहता है वो तो भाई थोड़ा अच्छा भारी भरकम रहता है और अंदर से निकलेगा तो उतना सही नहीं लगेगा। मतलब वो भी एक तरीका का मतलब नॉर्मल बिल्डिंग जैसा ही रहेगा बेस पे, तो ही मज़ा आएगा, नहीं तो कुछ कॉन्सेप्ट निकालना पड़ेगा इसके बारे में भी। थर्ड आते हैं हम लोग अपने कैनन के तरफ। कैनन का तो पहले से गियरअप दिया गया है ना, तो उसका क्या ज़रूरत है। मगर तुम लोग को एक बात बता दूं, अगर एक एडवांस वर्जन इसका आ जाता है कि एक लेवल और इंक्रीज़ कर दिया जाए कि गियरअप में एक और लेवल इंक्रीज़ होगा, तो उसमें अगर कुछ चेंजेस आए तो क्या भाई मतलब क्या ही बताऊं। अगर जस्ट इमेजिन करो तुम्हारा गियर अप हो करके एक कैनन जायंट कैनन बन जाता है, भाई क्या गज़ब लगेगा, क्या मतलब तबाही हो जाएगा यार बेस में हम लोगों का। ये मतलब एक तरफ से कैनन चल रहा है, दूसरा तरफ तक जा रहा है भाई, पूरा बेस के आर पार हो रहा है खाली। और अगर हम लोग को चार कैनन वैसा मिल जाता है बेस के अंदर तो भाई धुआं ही धुआं हो जाएगा खाली, हम लोग को बड़ा बड़ा गोला हम लोग का बेस के आर पार दिखाई देगा और कुछ नहीं, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। मगर भाई चार कैनन तो ज़्यादा हो जाएगा, एक ही रहेगा वैसा तो, नहीं तो बहुत ज़्यादा पावरफुल डिफेंस हो जाएगा हम लोगों का। खैर ये कॉन्सेप्ट तो बहुत ज़्यादा अच्छा है और अगर इन गेम में आता है हम लोगों का इन फ्यूचर तो बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा इसे देखने में।
और हम लोग का लास्ट में आता है ईगल आर्टिलरी। ईगल आर्टिलरी जो है उसका भी बहुत ज़्यादा, मेरा तो कम से कम मतलब क्या ही बताऊँ, फेवरेट हो गया ये कॉन्सेप्ट। वैसे तो हम लोगों का ईगल आर्टिलरी तीन शॉट मारता है नॉर्मली, जो कि अच्छा खासा डैमेज देता है। मतलब अभी तो मैं उतने हाई लेवल में आ चुका हूँ कि अब मुझे ईगल आर्टिलरी का डैमेज उतना फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि ड्रैगन लेके जाता हूँ, ड्रैगन के हिट पॉइंट्स बहुत ज़्यादा रहते हैं, तो उतना कुछ खास फ़र्क तो नहीं पड़ता मुझे। मगर क्या हो अगर भाई, मतलब ये कॉन्सेप्ट मेरा सही में पर्सनली फेवरेट हो गया है। क्या हो अगर ईगल आर्टिलरी तीन के बदले सिर्फ एक ही शॉट मारे, क्योंकि तीन मार देगा एक गियर अप में ना तो बहुत ज़्यादा ही ओवर पावर्ड हो जाएगा। तीन के बदले सिर्फ एक ही शॉट मारे और वो शॉट पॉइजन शॉट रहे, क्या गज़ब का रहेगा भाई। मतलब सारे के सारे डिफेंस, मतलब सारे के सारे हमारे ट्रूप्स जो रहेंगे भाई एकदम स्लो मोशन में आ जाएंगे, बिल्कुल ही वो लोगों का मतलब जो मूविंग स्पीड रहेगा, अटैकिंग स्पीड रहेगा, सारे ख़त्म हो जाएंगे। क्या गज़ब लगेगा भाई, हवा से एक पॉइजन स्पेल आ रहा है हम लोग के पास, क्या गज़ब लगेगा। ये कॉन्सेप्ट मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है। तो तुम लोग बताओ मेरे कमेंट सेक्शन में तुम लोगों को कौन सा कॉन्सेप्ट अच्छा लगा है। और ये पूरा वीडियो कॉन्सेप्ट है, कोई लीक वीडियो नहीं है। तो अगर तुम लोग भी, अगर कोई तुम्हारा भी दिमाग में कोई कॉन्सेप्ट है, कोई तरीका का अगर तुम्हारे दिमाग में कोई सोच के रखे हो तो उसे उसे तुम लोग मुझे बता सकते हो। मैं कोशिश करूँगा उसे विजुअलाइज़ करने का। और मुझे बता देना ये वीडियो कैसा लगा। और सॉरी बहुत दिन के बाद वीडियो आ रही है, अब से रेगुलर आएगी। तो चलो वीडियो को यहीं पे रैप अप करते हैं। होप सो वीडियो अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।